हाँ जी फैमिली, कहा था ना खुश हो जाएंगे भाई, ट्राई करेंगे तो रिजल्ट्स तो मिलेंगे ही। वो सभी लोग जो कंफ्यूज हो रहे हैं कि ये क्या दिखाया जा रहा है, ये सारे के सारे रिजल्ट्स हैं Preity प्रेरणा परिवार के उन खूबसूरत से लोगों के जिन्होंने नेचुरल रेमेडीज पर विश्वास किया है और हमारे साथ skin transformation सीरीज का डे नंबर वन फॉलो किया है। आप देख सकते हैं कि वो सभी कितने खुश हैं और अपने रिजल्ट्स कितने जोश के साथ हमारे साथ शेयर कर रहे हैं। अगर आप भी ये सीरीज हमारे साथ करना चाहते हैं तो डे नंबर वन का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जाइए, ट्राई कीजिए और फिर वापस इस वीडियो में आ जाइए, क्योंकि आज मैं शेयर कर रही हूँ डे नंबर टू। अगर आपके चेहरे पर बहुत ज़्यादा ब्लैक हेड्स हैं, वाइट हेड्स हैं, open pores बहुत ज़्यादा विजिबल हैं, तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो सकती है। ये पूरी सीरीज़ आपके लिए एक सीक्वेंशियल मैं बना रही हूँ, तो वैसे भी कारगर है और इंडिविजुअली भी ये बहुत पावरफुल रेमेडीज़ हैं। तो अगर आपको black heads, white heads, open pores की परेशानी है तो आइए जानते हैं आज सीरीज का day number two. Hello to my wonderful people present over here, welcome back to the channel. आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ हैं, अपना ख्याल रख रहे हैं, जितने भी डूज एंड डोंट्स बताए थे उन्हें फॉलो कर रहे हैं और डे वन को आपने दिल से एंजॉय किया किया कि नहीं नीचे लिखकर अवश्य बताइए। भाई पिक्चर्स तो हमने देख लिए, लेकिन अपनी दिल की वो बात जो आप कहना चाहते हैं डेफिनेटली दिल खोल कर नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिए। मेरा पूरा परिवार पढ़ रहा है। इस वक्त लाइटिंग थोड़ी सी गड़बड़ है, एक्सट्रीम धूप हो रही है इसलिए ऐसा यहाँ बहुत वाइट दिख रहा है, यहाँ कर्टन है इसलिए बहुत येलो दिख रहा है, तो मैं एक अच्छा सा बैलेंस बना के बीच में बैठी हूँ। I hope I have done justice. This is my skin जिस पर मैंने आज ब्लैक हेड्स, वाइट हेड्स और open pores के लिए रेमेडियल एक्शन किया है, जिससे मैं बहुत खुश हूँ। मतलब बहुत, मतलब बहुत खुश हूँ। मेरी ऑयली स्किन है जिसकी वजह से open pores बहुत क्लियरली विजिबल होते हैं, लेकिन आज का जो रेमेडियल एक्शन है उसने कमाल कर दिया। बिना किसी रगड़ा रगड़ी के आप अपने जो ब्लैक हेड्स और वाइट हेड्स हैं उन्हें प्रेम से हटा देंगे, कोई भी स्क्रब नहीं, कुछ नहीं, बहुत आराम से होगा। आप देखेंगे जितने भी open pores विजिबल होते हैं, क्योंकि ब्लैक हेड्स हटाते हैं, वाइट हेड्स हटाते हैं, तो मोस्टली ऐसा हो जाता है कि open pores ज़्यादा विजिबल होने लग जाते हैं, लेकिन यहाँ पर नहीं होगा क्योंकि रेमेडियल एक्शन इस तरीके से कैटेगराइज किया गया है। तो जैसा बता रही हूँ एग्जैक्टली वैसे ही फॉलो कीजिए और फिर देखिए कि आप कितने खुश हो जाते हैं। फर्स्ट स्टेप नंबर वन, आपका चेहरा साफ होना चाहिए। देखिए मैंने मॉर्निंग में फेस वॉश किया था, उसके बाद का मेरा ये अपीयरेंस है। लेकिन अगर आपका चेहरा बहुत गंदा है और आप रात के समय ये कर रहे हैं, okay, you have a choice, आप सुबह भी कर सकते हैं इस पूरी रेमेडी को और रात को भी कर सकते हैं, your call, absolutely no problem. अच्छे से अपने चेहरे को अगर साफ है तो मतलब रिसेंटली फेस वॉश किया तो it's okay, अगर गंदा है चेहरा तो जो कुछ भी डिपोजिशन ऑलरेडी है, डर्ट आपकी स्किन पर है, हम जो रेमेडियल एक्शन करेंगे उससे और अंदर पुश हो जाएगा, जो हम नहीं चाहते। तो एक बार वॉश कर लीजिए अपने चेहरे को। इसके बाद आपको एक ब्लेंड ऑफ थिंग्स बनाना है, मिक्सचर बनाना है, जिससे हम आपके चेहरे को मसाज करेंगे। इसके लिए आपको डबल बॉयलर मेथड का इस्तेमाल करना है। पानी गर्म कर लीजिए, एक कटोरी में पानी ले लीजिए गर्मा गर्म और इसमें छोटी कटोरी रख दीजिए। प्रेफरेबली सब कुछ अगर मेटल का हो तो अच्छा है, क्योंकि प्लास्टिक में फिर you know micro plastics के प्रॉब्लम हो जाते हैं। तो आप एक बड़ी स्टील की कटोरी, उसमें गर्म पानी, उसमें छोटी स्टील की कटोरी रखिए और इसमें आपको लेना है अप्रॉक्सीमेटली आधा चम्मच कैस्टर ऑयल। इसके बाद आपको इसमें लेना है second ingredient and that is rose hip oil. हमारे पास तो है ही नहीं, आपने बताया नहीं एक दिन पहले। देखिए रोज हिप ऑयल अगर नहीं है तो आप आमंड ऑयल ले लीजिए, वेरी सिंपल है ना, घर पे होगा बादाम का तेल। नहीं है तो आप सिंपल थोड़ा सा two to three drops olive oil भी ले सकते हैं, that is also going to help you out. Also अगर आपके पास इनमें से कुछ नहीं है तो आप फ्यू ड्रॉप्स कोकोनट ऑयल के ले सकते हैं, लेकिन लेकिन कोकोनट ऑयल कॉमेडोजेनिक होता है, जिसको आपको अच्छे से फिर लेटर ऑन हटाना भी है। हटाएंगे हम इसको भी, लेकिन कोकोनट ऑयल के लिए थोड़ी सी और ज़्यादा अलर्टनेस चाहिए। समझ में आ गया? जिनके पास रोज हिप ऑयल है, I am telling you, retinol आजकल इतने एक्सपेंसिव हो रखे हैं, ये नेचुरल रेटिनॉल है आपकी स्किन के लिए। कोई आपकी स्किन पर साइंस ऑफ एजिंग, कोई स्ट्रेच, कुछ भी नहीं होगा, आपकी स्किन एकदम वाइब्रेंट हो जाएगी। ट्राई करके देखिए और इसके बारे में पढ़ लीजिए। अगर आपके पास होहोबा ऑयल है, J O J O B A, तो आप इस वाले ऑयल के भी कुछ ड्रॉप्स यहाँ पर ले सकते हैं। That is also very very good for your skin. जिस फेस ऑयल के लिए आप कंफर्टेबल हैं वो आप ले सकते हैं, ठीक है। बहुत सारे ऑप्शंस मैंने आपको दे दिए, now you can suit yourself. और तीसरा इंग्रेडिएंट यहाँ पर आपको लेना है आधा चम्मच, आधा चम्मच से भी थोड़ा सा कम ग्लिसरीन। अब आप जानते हैं ग्लिसरीन हाइलोरोनिक फैमिली को बिलोंग करता है, it is amazingly hydrating for your skin. तो यहाँ पर इन तीनों चीज़ों को आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए, ये एक सीरम बन जाएगा आपकी स्किन के लिए। बस इसी सीरम को आपको लेना है, हल्का सा गुनगुना होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अपने हाथों में अच्छे से लीजिए, पहले अपने चेहरे पर लगा लीजिए एट सर्टन पॉइंट्स, हाथों को अच्छे से मसा, हमें पूरा का पूरा प्रक्रिया सिर्फ अपनी टिप्स से करनी है, पूरे हाथ की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी आपको, क्योंकि बहुत हीट हो जाएगी। कैस्टर ऑयल है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग ऑयल है, then is your rose hip oil and then is your glycerine. Glycerine लगा के गरम गरम फील होता है ना, बस वही होने वाला है। तो इन सभी चीज़ों को अच्छे से अपनी फिंगर्स को वार्म करके and start massaging your face. अब देखिए यहाँ पर कितनी सारी चीज़ें एक साथ हो रही हैं। आप अपने फेस को लिफ्ट कर सकते हैं अच्छे से मसाज करके। आप बहुत सारी पॉसिबिलिटीज़ हैं यहाँ पर आपके चेहरे पर जो आप अचीव कर सकते हैं। आप फेस को you know push कर रहे हैं अच्छे से, प्रॉपरली मसल्स को टाइटन कर रहे हैं, आपका फेस लिफ्ट हो रहा है। और क्योंकि हम you know एकदम गरम गरम मसाज कर रहे हैं अपनी स्किन पर, तो जितने भी आपके ब्लैक हेड्स, वाइट हेड्स, कोई भी डिपॉजिशन है वो इतने आराम से बाहर आ जाएगा ना। मतलब आपको बस मसाज करते रहना है और हल्के हाथों से आप फील कर सकते हैं कहाँ पर है blackheads, whiteheads, and वो एक सेकेंड में मतलब हल्का सा पुश करेंगे, इट विल बी आउट. नाखून लगाने की गलती मत कीजिएगा, बिल्कुल नहीं। आपको लग रहा होगा कि मैं नाखूनों से कर रही हूँ, और हाँ मैं कर रही हूँ, लेकिन बिलीव मी मैं बहुत जेंटली कर रही हूँ। I am not pushing it with the nail, मैं सिर्फ सिंपली उसको you know extract करने की कोशिश में थी, दैट्स इट. अगर आप नहीं इसके लिए थोड़ा कंफर्टेबल है, प्लीज़ कुछ मत करो, सिर्फ हल्का सा पुश करोगे वो अपने आप ही बाहर आ जाएंगे। And you can see for yourself, मैं शायद दिखाऊंगी आपको कि प्रेम से बाहर आ जा रहे थे blackheads, whiteheads, any kind of deposition, और आपको स्किन अपनी इतनी स्मूथ फील होगी, बस मज़ा ही आ जाएगा। मैं बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन करती हूँ ना, because I am so into the process, तो मुझे लगता है कि मैं आपको बताऊँ how are you going to feel about it, ताकि आप भी ट्राई कर सकें। जब आप इसको अच्छे से मसाज कर लें, आप पूरी गर्दन को अच्छे से मसाज कीजिए, गर्दन में ब्लैक हेड्स नहीं ऑब्वियसली I know, लेकिन जब मसाजिंग हो रही है और इतना अच्छा ब्लेंड आपने बनाया है, why to miss this opportunity. अच्छे से गर्दन को भी मसाज कीजिए, चेहरे को अच्छे से मसाज कीजिए। जहाँ जहाँ पर आपको ब्लैक हेड्स की समस्या ज़्यादा है वहाँ थोड़ा सा you know हाथों को चार्ज करके थोड़ा सा ज़्यादा इन्वेस्ट कीजिए। मेरा जो टी जोन है ऑन एंड ऑफ यहाँ पर ही ब्लैक हेड्स होते हैं, तो मैं यहीं पर कॉन्सेंट्रेट कर रही हूँ। आपको अगर गालों पर भी होते हैं तो आप गालों पर भी कॉन्सेंट्रेट कीजिए, नो प्रॉब्लम एट ऑल। जब आपको अपने चेहरे से वो गर्माहट फील होने लग जाए, चेहरा लाल हो जाए and you are absolutely fine कि ठीक है सारा का सारा डिपोजिशन जो बाहर आना था आ चुका है, इसके बाद आपको गर्म पानी में माइक्रोफाइबर टॉवल को डिप करना है। नहीं है तो जो भी सॉफ्टर हैंकी आप यूज़ कर रहे हैं वो यूज़ कर सकते हैं। अच्छे से निचोड़ के, हाथ मत जलाइएगा, बहुत ज़्यादा गर्म होता है, हल्का सा उसको झाड़ लीजिए, फूक मार लीजिए, whatever, and put it on your face. अब ये क्या कर रहा है, जैसे आप फेस पे रखेंगे ना, आपके सारे पोर्स ओपन हो जाएंगे और जितना भी गंक जो बचा हुआ है, जो नहीं निकला मसाजिंग के दौरान, वो आप जैसे ही वाइप करेंगे ना, कंप्लीटली आउट, कंप्लीटली आउट। अच्छे से वाइप ऑफ कर लीजिए पूरे चेहरे को, जहाँ जहाँ पे भी आपने ये, अ, you know अच्छे से मसाज किया है। एंड आपका ये जो ऑयल है, एक्सेस ऑयल है, वो चेहरे से चला जाएगा। कैस्टर ऑयल आपके जो नेचुरल ऑयल होता है ना, सीबम कहते हैं जिसको, उसको इतना रिजेंबल करता है, इसीलिए स्किन इसके लिए बहुत कंफर्टेबल होती है ना। कैस्टर ऑयल से स्किन को कोई परेशानी नहीं होती। इनफैक्ट कैस्टर ऑयल आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छा ऑयल है। चेहरे पे बाल आ जाते हैं, ऐसे बहुत सारे comments आते हैं, ऐसा कुछ नहीं होगा। हथेलियों पे आने चाहिए फिर तो सबसे पहले बाल। यहाँ की त्वचा, यहाँ की त्वचा अलग अलग होती है, please don't get confuse, okay. तो अच्छे से मसाज करने के बाद जब अच्छे से वाइप ऑफ कर लिया है आपने, इसके बाद हमें एक पैक बनाना है जो कि बचे खुचे ऑयल, डर्ट, गंक इनको हटा देगा। ये फेस पैक इंपॉर्टेंट है, हाँ ये इंपॉर्टेंट है, लेकिन अगर आपकी ड्राई स्किन है तो आप स्किप भी कर सकते हैं इस मास्क को, लेकिन अगर कोई भी और टाइप की स्किन है तो I would say कि आप इसको ट्राई कीजिए ताकि कोई भी ऑयल पार्टिकल आपके चेहरे पर ना रह जाए। इसके लिए एक बोल में आपको लेना है एक से आधा चम्मच राइस फ्लावर यानी कि चावल का आटा। नहीं है तो चावल को पीस लीजिए और छान लीजिए, छानना ज़रूरी है, ओके। और आधा चम्मच ये ले लीजिए और आधा ही चम्मच आपको लेना है multani mitti. अगर multani mitti नहीं है तो आप जो ग्रीन ग्राम होती है, हरी वाली दाल, उसको भी पीस सकते हैं, उसका भी, उसको भी छान के ले सकते हैं। Your call. इन दोनों ही पाउडर्स को लेने के बाद आप गुलाब जल इसमें लेंगे और अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। देखिए, आप गुलाब जल ले सकते हैं, आप नॉर्मल वाटर ले सकते हैं, आप यहाँ पर दूध ले सकते हैं, जिसके लिए आप कंफर्टेबल हैं, उसको अच्छे से मिला लीजिए, एक थिक पेस्ट बन जाएगा और इसको आप अपने चेहरे पर अच्छे से लगा लेंगे, बहुत ही थिकर कोट, और जस्ट रहने देंगे। जैसे जैसे आप लगा रहे होंगे ना, ये वैसे वैसे ही सूखना शुरू कर देता है, इतना फास्ट होता है। हमें इसे सुखाना नहीं है, बिल्कुल भी नहीं। आप इसे अपने बस स्किन पर रखेंगे और जैसे आपको दिखेगा कि हल्का हल्का सूखना शुरू हो चुका है, डन, जो हम चाहते थे वो हो चुका है। आपको दोबारा से वही माइक्रोफाइबर टाल लेना है, अच्छे से उसको डिप करना, मतलब गीला कर लेना है निचोड़ के, और उसके बाद ये कच्चा चावल था, ये स्किन को you know literally रगड़ सकता है, तो आपको बहुत जेंटली, बहुत जेंटली, दो गीला है इसीलिए बोल रही हूँ, आसानी से हट जाएगा, पर प्रेशर अप्लाई नहीं करना, just wipe it off very thoroughly. और अगर नहीं होना कॉन्फिडेंट कि भाई कहीं रगड़ ना दे गलती से, स्प्लैश वाटर, नो प्रॉब्लम, है ना। थोड़ा सा पानी ज़्यादा लगेगा लेकिन फिर भी आपका जो स्क्रैच लगने के चांसेस हैं वो गायब हो जाएंगे। तो अच्छे से स्प्लैश कर लीजिए। जो लोग टाल का इस्तेमाल कर रहे हैं, दो तीन बार आपको ऑब्वियसली वॉश करना पड़ेगा टाल को, और अच्छे से वाइप ऑफ करने के बाद फिर स्प्लैश करेंगे तो एक से दो स्प्लैश में कंप्लीटली चेहरा क्लीन हो जाएगा और सारा का सारा जो पार्टिकल्स होते हैं कंप्लीटली गॉन, और आपका चेहरा इतना वाइब्रेंट दिखेगा, कोई नहीं बोलेगा कि ऑयल मसाज करिए। ऑयल मसाज करने के बाद तो चेहरा डार्क दिखता है ना, लेकिन इस मास्क के बाद आपका चेहरा एकदम ऐसे ना सफ़ेद चमकेगा। भाई राइस फ्लावर यूज हुआ है, आपको उसकी अभी ताकत नहीं पता, लगा के दिखेगा तब पता चलेगा। जब ये आप कर लें, अब सब कुछ देखिए, ऑयल तो कंप्लीटली जड़ से निकल चुका है, मुल्तानी मिट्टी और राइस फ्लावर रहने ही नहीं दे सकता ऑयल को चेहरे पर, कंप्लीटली क्लीन हो चुका है। अब इसके बाद आपको पोर्स को करना है बंद, है ना, क्लीन तो हो चुके हैं अच्छे से। अब क्या करें, आपको एक बोल लेना है, इसमें आपको लेना है बर्फ। मेरे पास थोड़ी सी कम बर्फ थी तो मैंने बर्फ कम ली है, पानी थोड़ा सा ज़्यादा भर लिया है और वेट किया है कि पानी बिल्कुल ठंडा हो जाए। डन। इसके बाद इस पानी में आप अपने चेहरे को डुबा लीजिए। अब मैं ये क्यों करवा रही हूँ भाई, बर्फ लो और बर्फ रगड़ लो। जितनी खतरनाक आग है आपकी त्वचा के लिए उतनी ही बर्फ भी है। जी हाँ, अगर ठीक से ना लगाया जाए तो। इसीलिए आइसिंग सिर्फ वही करें जिन्हें आती है, जिन्हें नहीं आती है वो इसी प्रकार से बर्फ लें और उसमें अपने चेहरे को डिप करें तीन से चार बार। It was very freezing, extremely freezing. लेकिन इस पूरी प्रक्रिया के बाद जब अपने चेहरे को आप वाइप करेंगे ना, आप बोलेंगे भैया बेबी सॉफ्ट स्किन हो गई है, क्या हुआ ये, it is It is that amazing. Obviously थोड़ी सी रेडनेस आ जाती है, आपने प्रक्रिया करी है अपने चेहरे पर अभी तो थोड़ा सा रेडनेस आ सकता है, लेकिन थोड़ा थोड़ा जैसे आप वक्त जाएगा आपका चेहरा इतना ब्राइटन हो जाएगा ना। देखिए धूप से मेरा भी हो गया, लाइट आ जा रही है इसलिए सारे के सारे चेंजेस आ रहे हैं। सो, आपका चेहरा बहुत सुंदर हो जाएगा, the pores are going to be minimized, बिल्कुल कम हो जाएंगे and you will be really happy. और हमें क्या चाहिए भाई, आप खुश तो हम बहुत खुश। अच्छे से चेहरे को वाइप करने के बाद प्लीज़ मेक श्योर कि आप टोनर का इस्तेमाल करें। मैं यहाँ पर सिंपल रोज़ वाटर का इस्तेमाल कर रही हूँ एज अ टोनर। और जब ये टोनर चेहरे पर है, रोज़ वाटर चेहरे पर है, उसी समय मैंने मॉइस्चराइज़र लिया और अच्छे से, क्या समझाया था कल, बस वैसे ही मॉइस्चराइज़र आपको लगाना है, पूरा समय लेके हर एक portion of your face and ढंग से अपनी स्किन के एक एक सेल को ये मॉइस्चराइजेशन आपको देना है। अच्छे से अपनी आंखों के नीचे, ऊपर, आईब्रोज में, the entire skin, your neck, अच्छे से मॉइस्चराइजेशन कर लेने के बाद गिव योर स्किन 15 मिनट्स, 15 मिनट चाहिए उस मॉइस्चराइजेशन को अंदर जाने के लिए, स्किन को सेटल होने के लिए, और इसके बाद यू आर फ्री. मॉइस्चराइजेशन हमने कर लिया। अब इसके बाद अगर आप सुबह ये प्रक्रिया कर रहे हैं तो गेट रेडी, और उसके बाद लास्ट स्टेप इज सनस्क्रीन. भाई सनस्क्रीन को मिस नहीं कर सकते व्हाटसोएवर। अच्छे से सनस्क्रीन पूरे चेहरे पर लगा लीजिए। अगर रात को कर रहे हैं तो सनस्क्रीन नहीं लगाना, मॉइस्चराइजेशन पर हम रुक जाएंगे एंड दैट्स इट. देखा कितना आसान है, और ट्राई करके देखिए। बहुत सारे लोग बोलेंगे अरे दो ही तो इंग्रेडिएंट है, ये क्या ठीक करेंगे। जब तक आप इन रेमेडीज को ट्राई नहीं करेंगे ना, कुछ समझ नहीं आएगा कि क्या बोल रही हूँ मैं। इनकी ताकत समझने के लिए आपको इनसे इंटरैक्ट करना पड़ेगा, इसको टॉपिकली अपने स्किन पर लगाना पड़ेगा और फिर देखना पड़ेगा कि ये क्या मैजिक करता है। ट्राई कर लेंगे ना तो वापस जा ही नहीं पाएंगे। पूछ लीजिए इन सभी मेरी प्यारी सी फैमिली मेंबर्स से जो नीचे comments कर रहे हैं, कब से जुड़े हैं मेरा परिवार, मुझसे नीचे लिखकर बताइए एंड यू विल बी अमेज्ड. बहुत ही सिंपल सिंपल चीज़ें हम, अ, इंग्रेडिएंट्स यूज़ कर रहे हैं। सो आई डोंट थिंक अगर कुछ ऐसा होगा जो आपको चाहिए तो मैं आपको डेफिनेटली बता दूंगी, अदरवाइज मैं आपको उनके जो ऑल्टरनेटिव्स अवेलेबल हैं वो भी डिस्कस कर लूँगी। तो हमेशा की तरह आशा करती हूँ कि मेरे परिवार को मेरी ये प्रस्तुति भी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा। भाई इतना बड़ा परिवार हो चुका है, लाइक करना भूल जाते हो। सीरीज चल रही है, सबसे ज़्यादा लाइक्स होने चाहिए, पहले बता रही हूँ, जल्दी से लाइक कर दीजिए। मैं मिलती हूँ कल आपसे विद डे नंबर 3 की रेमेडी। तब तक के लिए टू ट्राई कीजिए, एप्लीकेशन कीजिए, इंजॉय करते हुए वीडियोस बनाइए, सुंदर सुंदर सी, अ, पिक्चर्स लीजिए और मुझे भेजिए। मैं अपने पूरे परिवार के साथ यहाँ शेयर करूँगी एंड सबको वो हम यू नो कॉन्फिडेंस बांटेंगे। अगर मैं वीडियो में आपके रिजल्ट्स नहीं इंक्लूड कर पाई तो मैं अपने इंस्टाग्राम हैंडल पर स्टोरीज में शेयर करूंगी, शायद हाईलाइट बना दूं, फॉरएवर के लिए आप अपने रिजल्ट्स देख सकते हैं। सो डू नॉट फॉरगेट, जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर से धूप आ गई है। I take your leave, bye.
Oh God.
क्या सजा है ये?
But it's good for skin. Mm.